मोधी कैपनेट में होंगे बड़े फेर बदल सिंदेगुट को मिल सकता है मंत्री पद 2024 लोकसबाच चुनाओं से पहले भाजपा सियासी राजनीती बिछाना शुरू कर दी है इसी कड़ी में विजेपी अपने सायोगी दलो को रिजाने की कावायाद में जुटी हुई है रभिवार को सूत्रों से आई खबर से पता चला है कि नरेंद्र मोधी कैपनेट मंत्री में मोधी मंत्री मंडल में बड़ा फेर बदल हो सकता है फिलहाल मोधी सरकार में अभी सायोगी दल से एक भी कविनेट मंत्री नहीं है मोधी सरकार मंत्री मंडल में केंद्री मंत्रियों में अभी पांच मंत्रियों के पास तीन-तीन मंत्राले हैं ऐसे में सहयोगी दलों को ऐसा ना लगे कि भाजपा में उनकी अनदेखी हो रही है लिहाजा मोदी सरकार सहयोगी दलों को काईबिनेट में जगा दे सकती है आपको बता दे कि मोधी में होने वाली संभावित फिर बदल सिंदेगूट जेडियों के लिए बेहद आहम साबित हो सकती है सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक सिंदेगूट के कुछ नेताओं को मंत्री पद मिल सकता है वहीं जेडियों के कई नेताओं को मंत्री मंडल में आहम जिम्मेदारी दी जा सकती है गौर तलाभे की वरतमान में मोधी कैमिनेट में बीजेपी के मंत्री जादा तादाद में है वहीं अगर मंत्री मंडल में मंत्री पत की बात करें तो केवल रिपाब्लिकन पाटी से रामदास अठाउले राज्य मंत्री हैं इस बिज मुक्तार अब्बास नकवी के स्टीफी से जो जगर रिक्त हुई है बीजेपी उसकी भरपाई करने की कावयाद में जुटी हुई है लिहादा संभवा की अगस्त के अंतिम सप्ता तक केंद्री मंत्री मंडल के बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं जिसमें सायोगी दलो को आहम भूम क्या देखने को मिल सकते हैं वीरो रिपोर्ट भीम राज दस्तक देश भर की खबर से अब्डेट रहने के लिए भीम राज दस्तक पेच को फालो जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले